नमस्कार, स्वागत है आपका फंकी फैक्ट्स में बारिस के मौसम में मच्छडों की भरमार हो जाती है इस मच्छडों द्वारा मलेरिया, डेंगू, चिकनगुनिया जैसी बीमारिया फैलती है विश्व के सबसे खतरनाग जीवों की सेनी में मच्छडों को भी रखा जाता है मच्छड भले ही आकार में छोटे होते हैं मगर इनके काटने से होने वाली बिमारियों का आकार काफी बड़ा एवं जानलेवा साबित होता है आपको जानकर हैरानी होगी कि मच्छडों के काटने से हर साल लगभग 10 लाख लोगों की मौत हो जाती है मच्छड अर्थवे उस्था के लिए भी काफी महत्तपूर्ण होते हैं आप पुछेंगे कैसे तो इन मच्छडों को भगाने या मारने के लिए कई तरह के प्रोड़क्त बाजार में उपलब्ध है परन्तु इस वीडियो के माध्यम से हम आपको मच्छडों से संबंदित कुछ दिल्चस्प तत्थों से रूबरू करवाएंगे तो चलिए प्रारंब करते हैं मच्छडों की लगभग 3500 से ज़्यादा प्रजातियां पाई जाती है इन में से मात्र 6% प्रजाती की माधम मच्छड ही मनुस्यों का रक्त पीती है इन में से सो प्रजाती ही ऐसी होती है जो बिमारी के परजीवियों का वाहग बनती है मच्छणों की प्रजाती क्यूलेक्स गोधिली बेला में काटती है जबकी एडिस जाती के मच्छड दिन में काटते है नर मच्छड साकाहरी होते हैं ये कभी नहीं काटते हमेशा मादा मच्छड ही काटती है ऐसा इसलिए होता है क्योंकि मादा मच्छड को अपने अंडों के विकास के लिए प्रोटीन की आउ सकता होती है जो की मनुस्य के रक्त से ही प्राप्त करती है एक नर मच्छड दस दिनों तक जिन्दा रहते जबकि मादा मच्छड छै से आठ हपतों तक जिन्दा रह सकती है मादा मच्छड एक वक्त में करीब तीन सौ अंडे देती है मच्छडों के दात नहीं होते उनमें एक लंबा निडिल के समान डंक होता है जिसके सामने की ओर 47 नुकिले किनारे होते हैं जिससे आसानी से यह रक्त खीच सकते हैं एक मच्छड अपने वजन से तीन गुना जादा रक्त पी सकता है एक सोध में पता चला है कि बीयर पीने वाले एवं ज़्यादा पसीना जिन को आता है उनको मच्छड ज़्यादा काटते हैं इसके अलावा गर्भोती महिलाओं को भी मच्छड ज़्यादा काटते हैं क्योंकि उनमें गर्मी और कार्बन डायकसाइट का ज्यादा उत्सरजन होता है मच्छड रक्त चूसने के बाद प्लाजमा जैसा तरल पदार्थ मनुस्य के तवचा में छोड़ देते हैं मनुस्यों से निकलने वाली गर्मी व कार्बन डायकसाइट का पता मच्छडों को सतर फिट पहले ही पता चल जाता है मच्छड अपने जन्म के बाद सुरुआती दस दिन पानी में ही बिताते हैं इस दुनिया में इंसानों की तुल्ना में 14,000 गुना ज्यादा मच्छड है इस आवाज को तो आपने सुना ही होगा मच्छडों से आने वाली आवाज उनके पंखों से आती है जो की एक सेकंड में 500 बार फड़ फड़ाते हैं मच्छड के लार में खुन न जमने वाला पदार्थ होता है जिससे उन्हें खुन चूसने में आसानी होती है मच्छड दो फिट परती सेकंड की स्पीट से उड़ते हैं और 40 फिट से ज्यादा उपर नहीं उड़ सकते इतिहास में हुए सभी युद्धों से ज्यादा मौते मच्छडों के काटने से हुई है इस वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद फिर मिलेंगे नए फैक्स के साथ फंकी फैक्स में